इस प्रढम को सॉल करते हैं, question क्या कहता है, man spent 8 months as much as he earns in 6 months, he saves 6,000 rupees in an year, his average monthly income is, क्या कहरा question है, एक man है, वो जितना 8 months spend करता है, वो उतना spend करता है, जितना वो 6 months earn करता है, साथ में question में ये भी बताता है, कि उसकी saving पूरे साल की वो है 6,000 rupees, तो हम सब पूछ रहा है कि वो उसकी average monthly income बता हूँ, तो अगर हम मान लें कि उसकी average monthly income जो है, वो X है, ठेक है, average monthly income उ उसकी कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी 12 into X that is equal to 12 X, ठेक है, expenditure अगर हम निकालना चाहें, 12 महीने का, कि पूरे साल का expenditure उसका कितना है, तो ये condition का use करेंगे हम, कि 8 months का expenditure है, वो कितना है, 6 month के earning के बराबर, और हमने माल लिए आए कि X जो है, एक month की earning है, तो 6X के बराबर ही ह हो जाएगा, तो यही से 12 month का अगर निकालने, पूरे साल का निकालने, तो कितना हो जाएगा, 6X by 8 into 12, ठेक है, इसको simplify करेंगे, तो कितना हो जाएगा, ये 3, 2 से, ये 3 times जाएगा, 2 से, ये 4 times जाएगा, 4 से, ये कितना time जाएगा, 3 times जाएगा, it means 9X, तो 12 month का X के term में जो expenditure आया, वो कितना आगया, 9X, अब उसकी income है कितनी, annual income है कितनी, 12X, और जो expenditure आया, 9X, question में दे रखा है, वो save करता है, 6,000 रुपए, it means, जो 12X minus 9X है, वही उसकी saving हो, और वो कितने के बराबर है, 3X के बराबर है, और saving कितनी question में दे रखा है, वो दे रखा है, 6,000 रुपए, तो X की value अगर यहां से find out करें, वो कितनी आने वाली है, वो आ जाएगी 2000 रुपए, तो option 2, 2000 जो है, उसकी average monthly income है,